हाई गाईज वेल्कम बैक तो मैं हुसी गमाउन मेरे चानल पर फिर से पर आपस वागत है तो आज बहुत ही रिक्वेस्टिव टॉपिक पर मैं यह वीडियो लेकर आईए यह अगें एक विट लॉस को टॉपिक है जैसे मुझसे बहुत से लोग बोलते हैं कि टमी एरिया का जो ब्रिक्षण आपने बतायım तक टमी फैट तोगया है लेकिन जो बैक का फैट है यह फिर जो थाइस का पैट है या नि कि एबे क्या कि अपकी साल और अमगे जो लॉफर बोटी पैट है जिसे लोग थोड़े से ज्यादा बजी लगते है तो आज मैं उसी का यह जो डर ये आपके पेट पेट में तो work करेगा ही करेगा साथ ही साथ you जितना भी बैक का work है, जितना भी बैक का side है या पर जितनी भी थाइस का fat है इसंब को ये अच्छे से melt करेगा क्योंकि मैं ऐसी चीज इसमें यूस कर रही हूँ कि जो भी शुगर आपकी बॉड़ी में है जो फैट में तबदील हो गई है या जो भी शुगर आप इंटेग करते हैं कभी ना कभी ये उसको क्या करेगा पूरी तरह से मेल्ट करेगा उस जगह के फैट को तोड़े का तुक्ड़ो में करके आपकी बॉड़ी से बहार और उसके बगर में जो बैल आइकल लगी है उसे प्रेस करना ना भूले ताकि आत मेरे लेटेस्ट वीडियो का आपके तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरह सब के सामने फिर से उपस्तिकू एक वेट लॉस ड्रिंग को लेके यानि कि आज का मेरा टॉपिक वेट लॉस ड् क्यूंकि अपदियर मेरे जो भाहर के सब्सक्राइबर हैं वो मुसे बोलते हैं कि मुझे आपके वीडियो नहीं समझ में आते हैं बट मैं आपका वीडियो समझना चाहती हूं तो उसके लिए मैने वीडियो के डिस्क्रैप्शन बॉक्स में सारी रसिपी लिखना करने वाली हूं ताकि आपको फुल वीडियो समझ में आए तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज की रेसिपी तो फेंट इसके लिए आपको यहां पे लगबाग हाफ लिटर गरम पानी लेना है यहां मैं में मशिन का यूज कर रहे हूं गरम पानी लेने के लिए आपके ऐ आप इसे पी सके तो यह मेरा हाफ लिटर का जार है जिसे मैं पानी पीने के लिए इस्पेशली यूज करते हूं तो मेरा में जर मिट भी हो जाता है कि मैंने कितना वटर इंटेक किया है तो फ़स्ट आपको इसमें एक लेमन लेना है और अगर मैं इस्पून की बात करूं तो थ्री टेबल स्पून आपको लेमन जूस लेना है जिसके सीट्स आपको बिल्कुल सब्रेट करते हैं इसमें बिल्कुल भी नहीं आने चाहिए तो आप इसमें फर्स्ट अफॉल एक नीमू एड़ करिए और फ्रेंड्स गरी मियों में नीमू पानी बहुत ही बेनिफीशल है आपकी बॉड़ी के लिए इसके बाद आपको इसमें ग्यांडेट सिनेमन पाउडर डालना है अगर आपको नहीं मिल रहा है पाउडर तो आप घर में ही जार में पीष के इसे चलनी से छानके रग सकते हैं इसके बाद मैं मैं लगभग वन टेबल स्पून हनी डाल रही हूँ और इसके बाद मैं इसमें वन टेबल स्पून एपल साइडर विनेगर डाल रही हूँ मैंने दालचीनी का फ्रयोग इसमें इसलिए किया है क्योंकि यह हमारी the metabolic rate को काफ़ी हाई करेगा और जो भी बाद़ी में चैलोरीज उसे भी बढर是啊 याननि कि जो भी ओनिंग में आपको पेट जिक्कते होती हैं और इसन गर रेना है है फ्लश आउट हो जाएगी तो आपको काफी अच्छा फील होगा और फ्रेंट्स वेट लॉस का सबसे पहला रूल यही है कि आपका पीट पुरी तरह से क्लीन होना चाहिए आपकी बॉड़ी डिटॉक्स होनी चाहिए कोई भी गंदगी आपके शरीर में नहीं होनी चाहिए तो यह जो ड्रिंक है आपका वेट लॉस करेगा आपके पेट को भी काफी अच्छा रखेगा और फ्रेंट्स अगर हो सके तो आप मौनिंग में तो आपको लेना ही लेना है और अगर आप और ज्यादा अच्छे से और मेटाबॉलिक रेट हाई करना चाहते हैं तो आप इस इसे बिफोर बेट भी लीजे याने के रात में सोने से पहले भी आप इसे ले सकते हैं आपको मेरा यह चोटा से वीडियो पसंद आया होगा चोटा सा जरूर है लेकिन काम को बहुत है इसे रेगलर बिसस पर यूज़ करिएगा और मैं यह नहीं बोलती हूं कि आप इसके स कर दीजेगा बिल्कुल भी देखने की जुरत नहीं है बिल्कुल भी आपको ट्राइ करने की जुरत नहीं यह मैं आप लोगों के लिए नहीं बताती हूं यह मैं अपने सब्सक्राइबर और अपने प्यारे प्यारे वीवर्स के लिए बताती हूं तो मिलती हूं बहुत ही वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ